तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं Gram Suraksha Yojana के बारे में, यानी कि Gram Suraksha स्कीम के बारे में, जहां पर हर महीने 1500 रुपये अगर आप निवेश करेंगे तो आपको मिलेंगे पूरे 35 लाख रुपए। अब इस स्कीम के बारे में हम सारा कुछ डिटेल में जानते हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। वैसे दोस्तों, शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि Gram Suraksha Yojana में आप जो भी निवेश करते हैं, आप जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो उस पर आपको गारंटीड रिटर्न मिलता है, तो इसलिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। देखिए दोस्तों, क्या है ना कि सरकारी योजनाओं में यानी कि गवर्नमेंट स्कीम्स में निवेश के कई बेहतर विकल्प मौजूद हैं, जिनमें आपको जोखिम लेने की तो कोई टेंशन ही नहीं है और रिटर्न आपको काफी अच्छा मिलता है। और दोस्तों, जिस स्कीम के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये पोस्ट ऑफिस की एक बेहतरीन स्कीम है, तो इसलिए आपको यहाँ पर कोई भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये पूरी तरह से सरकारी स्कीम है। क्या है ना दोस्तों कि भारतीय डाक यानी कि इंडियन पोस्ट ऑफिस की Gram Suraksha Yojana एक ऐसा निवेश विकल्प है जिसमें कम जोखिम में आपको बहुत अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। और जाहिर सी बात है दोस्तों कि अगर ये पोस्ट ऑफिस का स्कीम है तो यहाँ पर गारंटीड रिटर्न मिलता है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इस स्कीम के नियम और शर्तों के बारे में बताता हूं। देखिए, सबसे पहले तो 19 से 55 वर्ष की आयु के बीच का कोई भी भारतीय नागरिक इस बीमा योजना को आसानी से ले सकता है। और साथ में आप ये जान लीजिए दोस्तों कि इस स्कीम के तहत जो न्यूनतम यानी कि जो मिनिमम बीमा राशि है वो दस हजार रुपए की है, जबकि अधिकतम आप दस लाख रुपए तक का निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों, इस योजना का जो प्रीमियम होता है उसे आप मंथली, क्वार्टरली या हाफ ईयरली या फिर एनुअली पे कर सकते हैं, तो ये आप अपने सुविधा के अनुसार पे करेंगे। एक जरूरी चीज और है दोस्तों कि ग्राहकों को प्रीमियम का भुगतान करने के लिए तीस दिन की छूट भी दी जाती है। और देखिए दोस्तों, यही अच्छी बात होती है कि जो पॉलिसी आपका चल रहा होता है, जो उसका एक ड्यूरेशन होता है, उस ड्यूरेशन में अगर आप पे नहीं कर पाते, आपको लेट हो जाता है, तो आप इस प्रीमियम का भुगतान कर फिर से अपने पॉलिसी को शुरू कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इस योजना के फायदे के बारे में बताता हूं। अगर कोई 19 साल की उम्र में 10 लाख रुपए का ग्राम सुरक्षा पॉलिसी खरीदता है तो आप ये मान करके चलिए कि 55 साल के लिए आपका जो मासिक प्रीमियम है वो 1515 रुपए का बनेगा। अब इस एग्जाम्पल से आप ये समझ जाइए कि अगर आप अंठावन साल के लिए खरीदते हैं यानी कि 58 इयर्स के लिए पॉलिसी को लेते हैं तो आपका प्रीमियम होगा चौदह सौ तिरसठ यानी कि 1463 रुपीज। और सेम इसी तरह से दोस्तों, अगर आप 60 साल के लिए लेते हैं यानी कि 60 इयर्स के लिए लेते हैं तो आपका जो प्रीमियम का अमाउंट होगा वो होगा 1411 यानी कि 1411 रुपीज। और दोस्तों, अगर आप इस पॉलिसी को खरीदते हैं 55 साल के लिए तो आपको मिलेंगे पूरे इकतीस दशमलव साठ लाख रुपए यानी कि 31.60 लाख रुपीज। इसी तरह से दोस्तों अंठावन साल के लिए यानी कि 58 इयर्स के लिए जो मैच्योरिटी बेनिफिट मिलेगा वो मिलेगा तैंतीस दशमलव चालीस लाख रुपए, यानी कि 33.40 लाख रुपीस। और दोस्तों अगर आप इसी तरह से कैलकुलेट करेंगे तो 60 साल के लिए जो मैच्योरिटी बेनिफिट होगा वो चौंतीस दशमलव साठ लाख रुपए होंगे, यानी कि 34.60 लाख रुपीस। अब यहां पर मैं एक बात आपको और बता देता हूं दोस्तों कि अगर आपने पोस्ट ऑफिस की कोई स्कीम ले ली, यानी कि कोई पॉलिसी आपने ले लिया है और आपको अपना ईमेल आईडी, अपना नेम, अपना कॉन्टेक्ट नंबर कुछ भी ऐसा अपडेट कराना होता है तो इसके लिए आपको आपके जो नजदीकी पोस्ट ऑफिस है वहां पर आपको जाना जरूरी होगा। और दोस्तों इन सबके अलावा अगर आपको इस स्कीम से रिलेटेड या फिर इस योजना से रिलेटेड कोई भी आपको जानकारी लेनी है तो आप इनके टोल फ्री नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, जो कि है one eight double zero one eight zero five two three two. वैसे दोस्तों अगर आप पोस्ट ऑफिस का कोई भी स्कीम लेते हैं तो आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाकर के सब कुछ चेक कर सकते हैं। और ऑफिशियल वेबसाइट तो आपको पता ही होगा कि W W dot postal life insurance dot G O V dot in है। अब देखिए क्या है ना कि बहुत सारे लोगों को loan की जरूरत भी पड़ जाती है, तो ये बीमा योजना जो है वो loan सुविधा के साथ आती है। यानी कि मेरा कहने का मतलब यह है कि आपको इस पर loan भी मिल सकता है। लेकिन यहां पर दोस्तों एक छोटा सा टर्म्स एंड कंडीशन है कि अगर आपको इसका लाभ लेना है, इसका बेनिफिट लेना है loan का, तो यह आप चार साल के बाद ही ले सकते हैं। यानी कि अगर आपने पॉलिसी लिया है तो वो चार साल पुराना होना चाहिए, उसके बाद आप आसानी से यहां से loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहां पर दोस्तों आप तीन साल के बाद पॉलिसी को surrender भी कर सकते हैं, यानी कि यहां पर लॉक इन पीरियड जो है वो कितने साल का हो गया, तीन साल का। तो अगर आप इस पॉलिसी को लेते हैं तो तीन साल का आपको लॉक इन पीरियड मिल जाएगा। अगर आप इसको surrender करना चाहते हैं, विड्रॉ करना चाहते हैं तो कम से कम तीन साल बाद ही कर सकते हैं। और दोस्तों यहां पर एक छोटी सी प्रॉब्लम यह भी होती है कि अगर आप तीन साल के बाद विड्रॉ करते हैं तो आपको कोई भी फायदा नहीं दिया जाता है। देखिए दोस्तों इतना कुछ जानने के बाद मैं आपको बता दूं कि इस पॉलिसी का जो सबसे अच्छी बात है वो यही है कि इंडियन पोस्ट ऑफिस द्वारा दिया जाने वाला बोनस, यानी कि जो यहां पर बोनस दिया जाता है वो बहुत ही बेहतर दिया जाता है। अगर मैं अंतिम घोषित बोनस की बात करूं जो कि पिछले साल जो दिया गया था वो प्रति वर्ष पैंसठ रुपए प्रति एक हजार रुपए पर दिया गया था। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल से बताया कि कैसे आप हर महीने सिर्फ पंद्रह सौ रुपए निवेश कर करके पैंतीस लाख रुपए कमा सकते हैं, तो I hope कि ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। और हाँ दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोस्तों अगर आप भी रिकरिंग deposit करना चाहते हैं, मंथली अपना पैसा बचाना चाहते हैं, जैसे कि हर महीने अगर आप सिर्फ पंद्रह सौ रुपये बचाते हैं या फिर डेली के पचास रुपये बचाते हैं, तो आप अपने पंद्रह सौ रुपये महीने के या फिर पचास रुपये डेली के बेसिस पे पांच साल में आप सवा लाख रुपए तक आसानी से पा सकते हैं। और यहां पर आप रेट ऑफ इंटरेस्ट भी अच्छा पा सकते हैं। इन सभी चीजों के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों अगर आपको saving, deposit और loan से रिलेटेड कैसा भी क्वेरीज हो तो हमें कांटेक्ट जरूर करें, हम हर तरह से आपकी सहायता जरूर करेंगे। और हमारे वीडियोस पसंद आए तो हर बार की तरह लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में।